एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान रामू अपनी पत्नी सुमित्रा और उनकी बेटी लता के साथ रहता था। रामू मेहनती था, लेकिन उनकी आय इतनी कम थी कि परिवार का गुजारा करना भी मुश्किल हो जाता था। सुमित्रा ने हमेशा अपने पति का साथ दिया और लता को अच्छे संस्कार देने की कोशिश की।
लता
एक सुंदर और होशियार लड़की थी। उसे पढ़ाई का बहुत शौक था और वह हमेशा अपने पिता से कहती, पापा, मैं बड़ा होकर शिक्षिका बनना चाहती हूँ। रामू भी अपनी बेटी के सपनों को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करता था, लेकिन पैसे की कमी के कारण लता की पढ़ाई में कई बाधाएं आती थीं।
एक दिन।
गांव में एक धनी व्यापारी के बेटे का विवाह तय हुआ। लता की सहेलियों ने उसे शादी की तैयारियों की कहानियां सुनाई, जिससे लता का मन भी शादी के सपनों में खो गया। उसने अपनी माँ से कहा, माँ, क्या मेरी शादी भी इतनी धूमधाम से होगी? सुमित्रा ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, शादी का महत्व भव्यता में नहीं, बल्कि सच्चे रिश्तों में है। लता ने ठान लिया कि वह अपनी पढ़ाई पूरी करेगी और अपने माता पिता का नाम रोशन करेगी। उसने दिन रात मेहनत की और अपनी पढ़ाई में उत्कृष्टता प्राप्त की। जब उसकी टॉपर बनने की खबर गांव में फैली तो सभी ने उसकी तारीफ की।
कुछ
समय बाद गांव में एक युवक अर्जुन ने लता को देखा और उसे पसंद करने लगा। अर्जुन एक अच्छे परिवार से था, लेकिन उसकी भी पढ़ाई और करियर के प्रति महत्वाकांक्षा थी। उसने लता से बात की और कहा, मैं तुम्हारे सपनों का सम्मान करता हूँ। हम साथ में अपने लक्ष्यों को हासिल कर सकते हैं।
जब।
लता और अर्जुन ने शादी करने का निर्णय लिया तो लता के माता पिता खुश थे। उन्होंने साधारण तरीके से शादी करने का निश्चय किया। गांव में सभी लोग शादी में आए और खुशी खुशी समारोह मनाया। लता ने साधारण लेकिन सुंदर लिबास पहना और अर्जुन के साथ मिलकर नई जिंदगी की शुरुआत की।